पता कोई मूवी जब तुम रैंडमली देखते हो वो पंद्रह मिनट में ही अपनी औकात दिखा देती है।
मतलब
कोई मूवी बढ़िया है, देखने लायक है कि नहीं है, उसका पता पहले पंद्रह मिनट में ही चल जाता है। अगर मूवी तुमको एंगेज नहीं रख पा रही है तो वही छोड़ दो, कोई फायदा नहीं।
एंड
इस मूवी से भी मुझे यही उम्मीद थी कि ये काफी ज्यादा बोरिंग होगी एंड इसको भी भगा भगा के देखना पड़ेगा कंक्लूजन के लिए, बट मूवी मेरी एक्सपेक्टेशन से ज्यादा बढ़िया निकलती है। क्यों? क्योंकि ये स्टार्टिंग से इंगेज करके रखते हैं जहाँ पे मजा आ जाती है। अब देखो न्यू ईयर की शाम है, लेकिन अपने यहाँ तो दिवाली है, हैप्पी दिवाली। तो वहीं पे किलर शहर में आतंक फैला रहा होता है खुलेआम बंदे मार के। तो ये केस एक एफबीआई ऑफिसर के पास जाता है एंड एफबीआई ऑफिसर हमारी कहानी के मेन के पास आते हैं जो कि एक इंस्पेक्टर है शेन ली, जिसका एक डिस्टर्ब्ड पास्ट भी रह चुका है।
बंदी।
एंड ये जो अपना एफबीआई ऑफिसर होता है ना बेन, ये बंदा शेन ली को पकड़ता है प्रोफाइलिंग के लिए कि मतलब हेल्प करो, तुम इस शहर को बेहतर जानते हो। तो क्या ये लोग किलर को पकड़ पाएंगे? जानने के लिए देखिए इस मूवी को। हम तो बस एस्पेक्ट्स पे बात करने आए हैं कि ये मूवी हमको ऑफर क्या करती है, सब कुछ मैं ही बता दूंगा तो क्या ही मजा आएगा। देखो ऑफर करने में भी कुछ नया नहीं है, लेकिन फिर भी ये मूवी एवरेज नहीं है। इस मूवी को मैं अबव एवरेज कैटेगरी में रखना चाहूंगा क्योंकि इस मूवी को बहुत तगड़े तरीके से प्रेजेंट किया है। पॉइंट पे तुम बोर नहीं होते, तुम्हारी अटेंशन पूरी मूवी को होती है अगर तुम रील्स देखने के दीवाने नहीं हो, you know attention spam. और बाकी जो मूवी में किलर एक्टिंग हुई है, आई मीन शेन ली भाई, एक्टर्स ने जो इंटेंसिटी दिखाई है उससे तुमको टेंशन फील होती है कि एनवायरनमेंट में कुछ बढ़िया नहीं चल रहा है। और बाय the way जब मैंने बोला कि ये मूवी बोर नहीं करती, उससे ये मतलब नहीं है कि मूवी स्लो नहीं है। मूवी थोड़ा स्लो है, अपने पेस पे चलती है क्योंकि यहाँ पे दिमाग का ज्यादा काम है, पर पॉइंट ये है कि वो इंटरेस्टिंग है। ऑलराइट, ऐसा कुछ एक्सपेक्ट मत करना कि ओए होए होए होए, किलर मतलब बंदे मारता जा रहा है, किडनैप कर रहा है, वार्निंग दे रहा है कि हर मिनट में एक बंदा मारूंगा, कार चेस हो रही है, धमाके हो रहे हैं, इतना कुछ एक्सपेक्ट नहीं करना है। ये एक सॉलिड थ्रिलर फिल्म है। ऑलराइट, थ्रिलर फिल्म में तुमको थ्रिल मिलना चाहिए जो आपको यहाँ पे ओरिजिनल कहानी में मिलता है। ऑलराइट, इसकी कोई मूवी की स्टोरी टिपिकल नहीं है, मुझे नहीं लगता तुमने हार्डली ऐसी मूवीज देखी होंगी। इस टाइप की तो मूवीज देखी होंगी पर एग्जैक्टली ऐसी मूवी तो नहीं देखी होगी। मूवी का कैमरा वर्क शानदार है, डायरेक्टर की डायरेक्शन शानदार है, एक्टिंग तो मैंने बोल दिया बहुत ही ज्यादा पीक है। हिंदी डब की बात करें, हिंदी डब फेयर इनफ है, बहुत बढ़िया है। तो ये अभी अमेजॉन PrimeVideo पे स्ट्रीम कर रही है, तो मैं सजेस्ट करूंगा देख लो जाके। इस मूवी को मैं टेन में से सेवन पॉइंट फाइव रेट करना चाहूंगा। मतलब तुमको थ्रिलर फिल्म देखना पसंद है तो देख डालो, वरना हाल फिलहाल में अपने डेविड फिंचर भाई की द किलर रिलीज हुई है नेटफ्लिक्स पे, वो तो पीक थ्रिलर रहने वाली है, तो उसको भी जरूर चेकआउट कर लेना। बाकी इंस्टाग्राम पे Hollywood Blockbuster India को फॉलो करना ना।